दोस्तों आज मैं आपको TP link का 5.0 bluetooth adapter को कंप्यूटर में इंस्टॉल करने के बारे में बताऊंगा दोस्तों कि इसे आप अपने कंप्यूटर में इंस्टॉल कैसे करेंगे। जैसा कि दोस्तों पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि यदि आप PC में Bluetooth को चलाना चाहते हैं तो आपको इस तरह का bluetooth adapter परचेज करना पड़ेगा। तो यदि आप कंफ्यूज हैं आपको कौन सा bluetooth adapter परचेज करना चाहिए तो इसके लिए आप इस वीडियो को देख लीजिए दोस्तों, तो आपको पता चल जाएगा कि कौन सा bluetooth adapter आपके लिए सबसे बेस्ट है। और दोस्तों यदि आपने TP link का 5.0 bluetooth adapter को परचेज किया है या परचेज करने के लिए सोच रहे हैं तो आप इस वीडियो को देख लीजिए दोस्तों, ये TP link का अनबॉक्सिंग वाला वीडियो है। तो इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको TP link के 5.0 bluetooth adapter को सेटअप करने के लिए बताऊंगा कि आप इसको अपने कंप्यूटर में सेटअप कैसे करेंगे और चलाएंगे कैसे, यानी कि पूरा का पूरा प्रोसेस आपको करके प्रैक्टिकल करके दिखाने वाला हूं दोस्तों। तो आप इस वीडियो को पूरा देखिए दोस्तों बिना स्किप किए हुए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों TP link के bluetooth adapter को कंप्यूटर में चलाने के लिए सबसे पहले आपको इसके Driver को अपने कंप्यूटर में सेटअप करना पड़ेगा, तभी आप जो है Bluetooth को चला सकते हैं। तो चलाने के लिए आपको करना क्या होगा कि सबसे पहले bluetooth Driver को download करना पड़ेगा, उसके बाद उसको सेटअप करना पड़ेगा, यानी कि इंस्टॉल करना पड़ेगा। तो सबसे पहले TP link का bluetooth Driver download करने के बारे में आपको बताता हूं कि आप download कैसे करेंगे। तो आपको करना क्या है दोस्तों, क्रोम ब्राउजर ओपन कर लेना है और गूगल में आपको टाइप करना है TP link, ये लिख के आपको इंटर कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको दिखेगा डाउनलोड सेंटर, देखिए यहाँ पे है। तो यहाँ पे आपको करना क्या है दोस्तों, क्लिक कर देना है। उसके बाद वेट करना है खुलने का। देखिए यहाँ पे खुल गया है। तो आपको करना क्या है दोस्तों, स्क्रॉल करना है, ठीक है। स्क्रॉल कीजिए आप और यहाँ पे आपको दिखाते हैं, देखिए यहाँ पे आपको मॉडल नंबर पूछेगा, ठीक है, मॉडल नंबर। तो इस बॉक्स में आपको मॉडल नंबर फिल करना है। तो देखिए फिल कैसे कीजिएगा, यहाँ पे आपको टाइप करना है Ub500, ये लिखना है Ub500। तो यहाँ पे आपको Ub500 लिखेंगे तो यहाँ पे नीचे दिखा देगा, देखिए यहाँ पे दिखा रहा है। तो यहाँ पे आपको कर देना है नीचे वाले Ub500 में क्लिक। उसके बाद वेट करना है खुलने का। तो देखिए खुल गया और यहाँ पे आ गया bluetooth adapter. देखिए Bluetooth 5.0 nano USB adapter Ub500। तो यहाँ पे यदि आपका क्लिक रहे दोस्तों तो आपको सबसे पहले Driver में क्लिक कर देना है, उसके बाद नीचे आना है। नीचे आने के बाद यहाँ पे देखिए बोल रहा है कि ये किस किस डिवाइस में काम करेगा। तो यहाँ पे बोल रहा है कि ये विंडोज 7, विंडोज 8.1, विंडोज 10 और विंडोज 11 इतने सारे डिवाइस में काम कर जाएगा, ठीक है। और भी यहाँ पे बहुत सारा चीज बता रहा है, जैसे कि यहाँ पे साइज बता रहा है और यहाँ पे रिलीज डेट बता रहा है। तो हमको इसको करना क्या है दोस्तों, download करना है। download करने के लिए देखिए यहाँ पे download लिखा हुआ है, यहाँ पे हमको कर देना है क्लिक। तो यहाँ पे डाउनलोडिंग शुरू हो जाएगा। तो हम चेक करते हैं कि download हो रहा है या नहीं।
तो यहाँ पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे क्लिक करते हैं डाउनलोड में। तो देखिए यहाँ पे डाउनलोड हो रहा है, यहाँ पे 75 एमबी का फाइल है, 75 नहीं 73। देखते हैं कितना देर लगता है डाउनलोड होने में। देखिए यहाँ पे डाउनलोड हो गया, तुरंत हो गया। तो हम करेंगे क्या दोस्तों, यहाँ पे क्लिक करेंगे शो इन फोल्डर में, क्योंकि ये जिप फाइल में देख रहे हैं ना, जिप फाइल में, तो इसको सबसे पहले अनजिप करना पड़ेगा हमको। तो हम यहाँ पे शो इन फोल्डर में क्लिक कर देंगे दोस्तों। उसके बाद ये जहाँ भी सेव हुआ रहेगा अपने हाईलाइट कर देगा। देखिए यहाँ हाईलाइट कर रहा है ब्लू ब्लू, ठीक है। तो यहाँ पे है, तो हमको करना क्या है कि इसको अनजिप करना है। सेटअप वाला फाइल जो है इसके अंदर है, तो अनजिप करने के लिए हमको करना क्या है दोस्तों, इसी के ऊपर राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक के बाद यहाँ पे हम क्लिक करेंगे एक्सट्रैक्ट फाइल में। यदि आपको अनजिप करने आता है तो ठीक है, नहीं आता है तो आप इस वीडियो को देख लीजिए, तो आपको पता चल जाएगा कि किसी भी जिप फाइल को अनजिप कैसे किया जाता है। इस वीडियो में मैंने एकदम डिटेल में बताया, ठीक है। तो मैं यहाँ पे विनरार से इसको अनजिप कर रहा हूँ। तो अनजिप करने के लिए मैंने वहाँ उस तरह का प्रोसेस अपनाया, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे इस तरह खुला था, हम करेंगे क्या, फिर से बता देते हैं। हमने क्या किया दोस्तों कि इसके ऊपर राइट क्लिक किया, उसके बाद यहाँ पे एक्सट्रैक्ट फाइल में क्लिक किया, उसके बाद इस तरह खुला तो हम यहाँ पे डेस्कटॉप में क्लिक कर देते हैं, न्यू फोल्डर बना लेते हैं। आप फोल्डर का नाम लिख देते हैं U M E S H, Umesh Kumar. मैं अपना ही नाम से सेव करना चाहता हूँ, ठीक है। उमेश कुमार वन कर देते हैं। उसके बाद ओके कर देते हैं। इसी फोल्डर में उमेश कुमार वन फोल्डर में ये एक्सट्रैक्ट होके हमको देखने के लिए मिलेगा। तब सारा चीज़ हटाते हैं क्योंकि हम जो है डेस्कटॉप में सेव किए थे। तो देखिए डेस्कटॉप हमारा यही है और यहीं पे हमको दिख गया उमेश कुमार वन, यही फोल्डर है। तो इसको हम खोलेंगे, इसी के अंदर हमारा जो सेटअप वाला फाइल है वो मिलेगा। अभी इस तरह का यहाँ एक फोल्डर दिख रहा है, इसको भी खोलेंगे। अब यहाँ पे देखिए कितना सारा फोल्डर आ गया था। हम पहचानेंगे कैसे कि सेटअप वाला फाइल कौन सा है, तो देखिए यहाँ पे खुद लिखा हुआ रहता है। देखिए लिखा हुआ है यहाँ पे सेटअप, ये रहा सेटअप, ठीक है। तो यही सेटअप वाला फाइल है। तो अब इसको करना क्या है दोस्तों, इंस्टॉल कर देना। इंस्टॉल करने के लिए क्या करना है, इसी के ऊपर राइट क्लिक करना है और यहाँ से कर देना है रन एज एडमिनिस्ट्रेटर पे क्लिक। उसके बाद यस कर देना है। उसके बाद यहाँ पे अपने आप ये इंस्टॉलिंग का जो प्रोसेस है वो शुरू हो जाएगा। देखिए इंस्टॉल ले रहा है, ग्रीन हो रहा है। तो हमको कुछ नहीं करना, देखते रहना है, ठीक है। जो भी प्रोसेस बोलेगा करते जाएंगे, अपने आप इंस्टॉल हो जाएगा। तो यहाँ पे दोस्तों हमको नेक्स्ट करने के लिए बोल रहा था, हम यहाँ से नेक्स्ट कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पे अपने आप यहाँ पे इंस्टॉल ले रहा है। चलिए कुछ करने के लिए नहीं बोल रहा है, ठीक है। और यहाँ पे खुल रहा है, खुलने देते हैं। उसके बाद यहाँ पे कुछ इस तरह का ऑप्शन आ रहा है दोस्तों, तो हम यहाँ पे इंस्टॉल पे क्लिक कर देते हैं। उसके बाद वेट करते हैं, देखते हैं अब क्या यहाँ पे ऑप्शन देता है। तो यहाँ पे कुछ इस तरह का ऑप्शन आया दोस्तों कि इंस्टॉलिंग विजार्ड कंप्लीट। यहाँ पे TP link U B five double zero Bluetooth driver installing wizard complete का यहाँ पे ऑप्शन आया और यहाँ पे बोल रहा है कि आप अपने कंप्यूटर को रीस्टार्ट करना चाहते हैं या यहाँ पे रीस्टार्ट नहीं करना चाहते, तो हम यहाँ पे नहीं करेंगे, नहीं तो क्या होगा कि सारा वीडियो यहाँ पे जो रिकॉर्डिंग है वो बंद हो जाएगा। तो हम फिनिश पे क्लिक कर देते हैं।
तो देखिए यहाँ पे Bluetooth का आइकन अपने आप आ गया। जैसा ही मैंने इसके Driver को इंस्टॉल कर दिया तो अपने आप आ गया, ठीक है। तो हम करेंगे क्या दोस्तों, यहाँ पे my computer में राइट क्लिक करेंगे, प्रॉपर्टीज में क्लिक करेंगे और यहाँ पे हमको दिखेगा डिवाइस मैनेजर। देखिए यहाँ पे दिख रहा होगा, यहाँ पे कोने पे हम क्लिक करेंगे डिवाइस मैनेजर में और चेक करेंगे कि मेरा Driver जो है वो इंस्टॉल हुआ या नहीं। तो यहाँ पे हमको दिखेगा Bluetooth. देखिए यहाँ पे ऊपर में दिख रहा है Bluetooth, यानी कि हमने जो Driver को इंस्टॉल किया वो एकदम सक्सेसफुली इंस्टॉल हो गया। यहाँ पे देखिए थोड़ा सा जूम करके दिखाते हैं, देखिए आ गया TP link Bluetooth 5.0 USB adapter, ये वाला, ठीक है। इसका मतलब है कि हमारा जो Driver है वो एकदम सक्सेसफुली इंस्टॉल हो गया है और यहाँ पे Bluetooth का आइकन भी आ गया है। अब आप जो भी करना है आप कीजिए, ठीक है। किसी भी डिवाइस को कनेक्ट कीजिए, चाहे आप हेडफोन को कनेक्ट करना चाहते हैं, एयरफोन को, या कोई Bluetooth का स्पीकर है उसे कनेक्ट करना चाहते हैं, जिससे भी कनेक्ट करना चाहते हैं आप कनेक्ट कीजिए। अब आपका कंप्यूटर में Bluetooth जो है वो एकदम चकाचक चलेगा एकदम। और फिर भी कोई प्रॉब्लम हो रहा है दोस्तों तो मुझे कमेंट करके बोलिए कि मुझे ये प्रॉब्लम देखने के लिए मिल रहा है। इस वीडियो में मैंने केवल TP link के Bluetooth 5.0 को इंस्टॉल करने के बारे में मैंने बता दिया, ठीक है, कि इसको आप सेटअप कैसे करेंगे तो आपको पता चल गया। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।